दूसरों की गलतियों से सीखें। आप कभी इतना लंबा नहीं जी सकते कि सारी गलतियां खुद करने का मौका मिल जाए। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और पांच नवंबर यानी कि आज का राशिफल के इस एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज पांच नवंबर दो हज़ार बीस को गुरुवार है। आज के विशेष उपाय में धन संपदा अर्जित करने वाले दो विशेष उपाय इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत दो हज़ार सतहत्तर का कार्तिक कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज तिथि पंचमी है और नक्षत्र आद्रा नक्षत्र है। आज चंद्रमा मिथुन राशि में ही रहेंगे। और अब बात करते हैं राहु काल की। आज दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से लगा करके तीन बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय कोई शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। लेकिन अब जो मैं मुहूर्त बता रहा हूं, शुभ चौगड़े मुहूर्त, उसमें सभी शुभ कार्यों का आरंभ किया जाता है। वह समय काल है प्रातः छह बजकर के तिरपन मिनट से लगा करके आठ बजकर के तेईस मिनट तक। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। आज पूर्व दिशा और उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ रहेगा। वहीं दक्षिण दिशा और आग्नेय दिशा, साउथ ईस्ट दिशा में दिशा शूल रहेगा। ऐसी स्थिति में आज के दिन यात्रा नहीं करनी चाहिए। लेकिन फिर भी अपरिहार्य स्थितियां हैं, जाना जरूरी है तो दही खा करके यात्रा आरंभ कर सकते हैं। ये दिशा शूल का दोष निवारण हुआ, दिशा शूल का दोष परिहार हुआ। आइए अब बात करें शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, सस महापुरुष योग, गज केसरी योग, कल्पद्रुम योग, वरिष्ठ योग, महाभाग्य योग, अमर योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग, सरल योग और एक अन्य प्रकार का राजयोग का साथ मिलेगा। अर्थात आज का दिन बहुत ज़्यादा शुभ है और आज के दिन सूर्योदयकालीन जिन व्यक्तियों की कुंडली बनेगी उनके अंदर ये सारे राजयोग विद्यमान होंगे। जैसे जैसे लग्न बदलेगा वैसे वैसे योगों की स्ट्रेंथ, योगों की जो संख्या है वो भी बढ़ सकती है, कम हो सकती है। जीवन में एक बार ही कुंडली बनानी होती है और वो कुंडली आपको विस्तृत कुंडली बनवानी चाहिए जिसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आपको सूचनाएं मिले, ज़्यादा से ज़्यादा विश्लेषण मिले, जिससे आप खुद ही उसको समझने का प्रयास कर सकते हैं। लोग आते हैं कई बार कुंडली दिखवाने, लेकिन उनके पास में कुंडली जो होती है एक पेपर होता है, वो भी फटा पुराना पेपर होता है, उसके ऊपर कई जगह टेप लगाई होती है जिसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते जिस व्यक्ति ने लिखा है क्या लिखा था।
तो ऐसी स्थिति में फिर पंचांग की आवश्यकता हो, होती है। उस वर्ष में क्या ग्रह स्थिति थी, कौन सा लग्न हो सकता है जहां पर यह कुंडली बनी हुई होगी। ऐसी स्थिति में आप जब भी कुंडली बनाएं तब राजयोग की कुंडली बनाएं जिसके अंदर एक साथ में तीन कुंडली आएंगी, वैदिक ज्योतिष की कुंडली, अंक ज्योतिष की कुंडली और लाल किताब की कुंडली, और साथ ही इन सभी के उपाय भी। और इसके साथ में एक राजयोग की कुंडली अलग से होगी जिसके अंदर राजयोगों का विवरण होगा, विश्लेषण होगा, आपकी कुंडली में कितने शुभ योग हैं, कितने अशुभ योग हैं और कितने मिक्स योग हैं, और साथ में उनका विश्लेषण भी कि कौन सा योग आपको क्या देगा। तो ऐसी स्थिति में आप अपनी या अपनी संतान की कुंडली जीवन में एक बार ही कुंडली बनाइए, लेकिन कुंडली एकदम सही बनाइए, विस्तृत कुंडली बनाइए, ताकि आप उससे ज़्यादा से ज़्यादा जान सकें और जब भी किसी के पास में जाएं तो कुंडली देख करके भी आसानी से आपकी बात को समझ पाए, क्योंकि date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ के साथ में जो कुंडली बनती है, और जो भी विद्वान कुंडली देखेगा उस विद्वान व्यक्ति को चौसठ वर्ग देखने होते हैं, अर्थात सोलह कुंडलियां देखनी होती है, वो सब कुछ उस कुंडली में होगी। तो ऐसी स्थिति में जो भी भविष्यवाणी करेंगे विद्वान, वो अकाट्य भविष्यवाणी करेंगे, अर्थात सही सही बात करेंगे। आइए राशिफल से पहले बात करते हैं लक्ष्मी जी की दीपावली की। आज के युग में लक्ष्मी की अनिवार्यता को कोई नकार नहीं सकता। धन के अभाव में ज्ञानी व्यक्ति की भी रोज की आवश्यकताएं अधूरी रह जाती है। यदि आपकी इच्छा है व्यापार में वृद्धि की, कर्ज से मुक्ति की, धन वैभव से परिपूर्ण मान सम्मान पाने की या समस्त वैभव पाने की, तो आने वाली दीपावली आपके लिए एक अवसर हो सकती है। बदलिए अपना भाग्य और आह्वान कीजिए सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य का अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश के माध्यम से, और स्थापित कीजिए इस कलश में प्रदत्त लक्ष्मी प्रदायक सामग्री को, और फिर देखिए अद्भुत प्रभाव लक्ष्मी आकर्षण का। संभव है ये दीपावली आपके लिए सौभाग्यशाली वरदानों से भरी हुई हो। आइए अब आरंभ करते हैं आज का राशिफल पांच नवंबर दो हज़ार बीस के लिए, और सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के लिए राशि से तीसरे भाव में अर्थात पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। बहुत ही ज्यादा सुखद स्थिति है, बहुत ही शानदार स्थिति है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में अट्ठाईस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना रहा है। ऐसी स्थिति में आज के दिन फाइनेंशियली गेन, आय और संपत्ति में वृद्धि या संपत्ति से संबंधित कोई डील है वो मिल सकती है, या आपको अपनी प्रत्येक संपत्ति में से कोई न कोई गहना मिल सकता है। कुछ न कुछ चीज आज आपको मिलने वाली है। और जो लोग दीपावली की शॉपिंग करना चाहते हैं, आज आप मेष राशि वाले अच्छे कपड़े, जेवर या कुछ न कुछ घर का सामान जरूर खरीदने वाले हैं।
आज के एफर्ट से या आज की जॉब से, आज के व्यवसाय से आपकी ख्याति बढ़ेगी, जान पहचान के क्षेत्र में या आपका सर्कल आज के दिन बढ़ेगा। रोगों से परेशान होने की कहीं आवश्यकता नहीं, कतई रोगों से परेशान नहीं होंगे, लेकिन शत्रुओं पर आज आपका प्रभाव स्थापित हो जाएगा। अर्थात आप अपने आचरण से, अपने कार्यों से, अपने स्ट्रेटेजी से और अपने बुद्धि बल से उनको कंट्रोल कर लेंगे। और आज के दिन आपका कॉन्फिडेंस और साथ ही साथ आपकी एनर्जी लेवल बहुत शानदार रहेगा। और जो लोग युवा हैं, जो लोग यंगस्टर्स हैं, वो अपने फ्रेंड्स के साथ में खुशी और आनंद ढूंढेंगे। और आज बहुत से लोग इमोशनल भी हो सकते हैं कि जो वो चाहते थे वो फ्रेंडशिप आज उनको एक्सेप्ट हो जाएगी, आज उनको मिल जाएगी। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिश्रित रिजल्ट ही देता है और यों भी नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में पच्चीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन सड़सठ परसेंट इस चंद्रमा को पॉजिटिव बनाता है, तैंतीस परसेंट फिर भी आपको मायूसी देखनी पड़ेगी। ऐसी स्थिति में नए कामकाज में, न्यू स्टार्टअप में, न्यू प्रोजेक्ट में या कोई न कोई नई जो प्लानिंग आपने स्टार्ट की, नई प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, उसमें अड़चनों के साथ में सक्सेस मिलेगी। सक्सेस जरूर मिलेगी, लेकिन बाधाएं आने वाली है और बाधाओं से कभी घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जब तक आपकी राह में ऑब्स्टेकल्स नहीं आएंगे, जब तक आपकी राह में मोड़ नहीं आएंगे, तब तक आपको पता कैसे चलेगा आप कितने एक्सपर्ट हैं या कितने मैच्योर्ड हो चुके हैं। बहुत से लोगों को मानसिक उलझन, वेवरिंग थॉट या कंफ्यूजन का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी स्थिति में आप किसी अपने भाई बंधु से, फ्रेंड से या अपने कलीग से सहायता मांग सकते हैं या उनसे विचार विमर्श कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। जो लोग जॉब करते हैं उन लोगों को साथ में काम करने वाले कलीग से या मैनेजमेंट से कहीं न कहीं मतभेद उभर करके सामने आ सकते हैं या आपको उनकी कोई चीज़ नहीं पसंद आने से आप उखड़ सकते हैं। इन्वेस्टमेंट आज के दिन नहीं करना चाहिए। जो इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी चल रहे हैं उस इन्वेस्टमेंट को सात तारीख को इनकैश कर सकते हैं, क्योंकि सात तारीख से राशि से तीसरे भाव में चंद्रमा आ जाएगा, जो काफ़ी ज़्यादा बेटर रहेगा। आज के दिन आंखों को लेकर के परेशानी हो सकती है। एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होंगे, खर्च बहुत ज़्यादा होंगे और खर्च इस समय जो माह चल रहा है, नवंबर माह, दीपावली का पर्व है, तो ऐसी स्थिति में इस नवंबर माह में करवा चौथ भी है, धनतेरस भी है, तो घर के लिए कुछ न कुछ तो खरीदना बनता ही है। तो ऐसी स्थिति में खर्च बहुत ज़्यादा हो सकता है, उसकी कोई परवाह नहीं करें। और खर्च होगा तभी कमाने की हिम्मत भी वापस आएगी, कमाने की ऊर्जा भी आएगी। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा व्यक्ति को पाप प्रवृत्ति में या फिर लालच की ओर घसीटता है। पाप प्रवृत्ति का मतलब है दुर्भावना और लालच का मतलब है कहीं न कहीं से फ्रॉड के तरीके से आप पैसा कमाएं, उससे बचने की सलाह दे रहा हूं। आज का लकी कलर है ग्रे कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन।
आइए अब बात करते हैं मिथुन राशि की। आपकी राशि भाव में ही, फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है, जो कि बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का साथ जो कि शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में पच्चीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को सरसठ परसेंट पॉजिटिव और तैंतीस परसेंट वीक बना देता है। ऐसी सिचुएशन में फाइनेंशियली गेन तो होगा, लेकिन कुछ परसेंट असंतुष्टि भी रहेगी, लेकिन फिर भी आज का दिन गेन का दिन है, इनकम में इंप्रूवमेंट का दिन है, या जो भी बिजनेसमैन है उनको भी गेन निरंतर मिलता रहेगा। जिनके पास जॉब नहीं है वो लोग ट्राई करें कि अपना खुद का कोई न कोई काम स्टार्ट कर पाएं, चाहे छोटा मोटा ही सही, लेकिन उससे आपको गेन होगा और साथ ही साथ भाग्य का साथ मिल रहा है। और ये चंद्रमा धन और संपत्ति भाव का अधिपति है, लग्न से संबंध जोड़ रहा है, जीवन से संबंध जोड़ रहा है, जो कि बहुत अच्छी स्थिति है। और इस समय काल में बीस नवंबर दो हज़ार बीस को बृहस्पति बदल जाने वाले हैं। बृहस्पति की दृष्टि आपकी राशि पर है, वो स्थिति बहुत अच्छी है। और राशि से टेंथ हाउस में मंगल, वो स्थिति बहुत अच्छी है, इसका आपको फायदा उठाना चाहिए। जो भी एफर्ट करेंगे, जो भी मेहनत करेंगे, प्रयास करेंगे, उसमें प्रोग्रेस होगी, आपको उन्नति मिलेगी और साथ ही साथ सक्सेस मिलेगी। अतः जो काम आप करेंगे वो काम अधूरा नहीं छूटेगा, पूरा होगा और उससे गेन होगा। जो यात्रा करना चाहते हैं उनकी यात्रा सुखद रहेगी, जहां पर भी जाएंगे आदर सत्कार मिलेगा। हेल्थ आज बहुत अच्छी रहेगी और साथ ही साथ आज का दिन आनंद का दिन है, सभी प्रकार के सुखों का दिन है और सारे शुभ फल आपको मिलेंगे। बहुत अच्छी नींद आज आपके हिस्से में आएगी। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है, जो कि शुभ रिजल्ट तो नहीं देता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट, ये कॉम्बिनेशन मिला करके सरसठ परसेंट ये चंद्रमा आपको सपोर्ट करेगा, अतः नेगेटिविटी से बचने में सहायता करेगा। तैंतीस परसेंट फिर भी आपको भोगना पड़ेगा, फेस करना पड़ेगा। और वो क्या फेस होगा कि आज फालतू खर्चे होंगे, जिसकी जरूरत नहीं है वहां पर पैसा खर्च होगा या दिखावे में पैसा खर्च होगा। हेल्थ आज के दिन कुछ न कुछ नासाज रहेगी या एनर्जी लेवल डाउन रहेगा। आप क्रोध में, ईर्ष्या में या लापरवाही से कोई न कोई चोट या दुर्घटना को अंजाम दे सकते हैं, इनवाइट कर सकते हैं। आज आंखों को लेकर के, लेफ्ट आई को लेकर के प्रॉब्लम हो सकती है, चाहे आप बच्चों के साथ में खेल खेल ही वो आपको लगा दें, लेकिन वो स्थिति आ सकती है। ऐसी स्थिति में थोड़ी सावधानी रखिएगा। जो आपके परिवार वाले हैं, सगे संबंधी हैं या घर वाले ही हैं, उनसे व्यर्थ में बहसबाजी हो सकती है, विवाद हो सकता है।
जो व्यापारी वर्ग है वो अपने फ्रेंड के साथ में या स्टाफ के साथ में गलतफहमी हो सकती है उनको। ऐसी स्थिति में थोड़ा सा शांति के साथ में, धैर्य के साथ में उस बात को पहले समझें, उसके बाद में अपना निर्णय दें। आज के दिन जहां तक संभव हो यात्राओं से बचना चाहिए, क्यों यात्राओं से कोई भी गेन होने वाला नहीं है, उल्टा डर और बेचैनी आज आप पर हावी रहेगी। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर। आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में गेन भाव में चंद्रमा विराजमान है। बहुत ही ज्यादा सुखद स्थिति है, सबसे शानदार चंद्रमा माना जाता है ये। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी एट डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपको हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रिजल्ट देगा, पॉजिटिव गेन देगा, या ये बोल सकते हैं ये चंद्रमा आपके लिए सबसे ज्यादा शुभ है। ऐसी स्थिति में सभी प्रयास सफल होंगे। जो इनकम के लिए ट्राई करेंगे उनको आय में वृद्धि मिलेगी, जो व्यापार के लिए ट्राई करेंगे उनको व्यापार में लाभ होगा, सक्सेस मिलेगी, या ये बोल सकते हैं व्यापार में उन्नति मिलेगी। सब मिला करके आज का दिन खुशहाली का है, अतः जो आप चाहते हैं वैसा ही आपके साथ में होने वाला है और उससे जीवन स्तर में सुधार होगा, स्टेटस इंप्रूवमेंट होगा। हेल्थ आज के दिन बहुत अच्छी रहने वाली है और ये हमेशा होता है, जब शुभ चंद्रमा होता है, शुभ स्थिति होती है, तब हेल्थ अपने आप ठीक होती है, और जब नेगेटिव चंद्रमा होता है तब हेल्थ खराब होती है। तो ऐसी स्थिति में जब भी गेन का मौका आएगा उस दिन आपकी ऊर्जा, आपकी एनर्जी, आपका कॉन्फिडेंस सब कुछ शानदार होगा। और आज जो लोग प्राचीन विद्याओं को सीखने के शौकीन हैं, जो लोग कोई लिटरेचर के शौकीन हैं, उन लोगों को आज ऐसी किताब, ऐसे लोग मिल सकते हैं जो आपकी वो ज्ञान पिपासा, वो आपकी इच्छा, वो जिज्ञासा पूरी कर दें। जो युवा हैं, जो यंगस्टर्स हैं, वो अपने फ्रेंड के साथ में मेल मुलाकात करेंगे, अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। और साथ ही साथ यदि आज के दिन कोई लीगल प्रॉब्लम है, लीगल मैटर में आपको अपेयर होना है या कोर्ट कचहरी से जुडिशरी मैटर में कोई काम है, वो भी आज आपका पूरा होने वाला है। सब प्रकार से जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी और आप अच्छे ढंग से खुश मिजाज होकर के आज का दिन पूरा निकालेंगे। आज का लकी कलर है गोल्डन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में, आपकी राशि से कर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है, बहुत ही ज्यादा सुखद स्थिति मानी जाती है। लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में बाईस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को सड़सठ परसेंट पॉजिटिव और तैंतीस परसेंट वीक बना देता है। ऐसी सिचुएशन में एफर्ट आपको ज़्यादा करने पड़ेंगे, कर्म आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, तो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट भी आप बना सकते हैं। ये आपके हाथ में ज़्यादा है।
जो भी नए कार्य हैं या कोई भी एजेंसी में, कोई भी प्रोजेक्ट में, कोई भी प्लानिंग में आप नए नए इन्वॉल्व हुए हैं तो आपकी डेयरिंग, आपका कॉन्फिडेंस, आपका साहस बहुत ज़्यादा शानदार रहेगा। व्यापार में, आपके कैरियर में या जॉब में कुछ नए डिसीजंस और नया उत्साह आपको आगे बढ़ा सकता है, आपको सफलता दिला सकता है। आज का दिन पारिवारिक जीवन में और दाम्पत्य सुख में बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा और जो इच्छित वस्तु की आप प्राप्ति चाहते हैं वो आज आपको मिल पाएगी। आज का दिन सोसाइटी में, अपने बिजनेस में या अपने जॉब में कोई अधिकार, स्ट्रेंथ आपकी बढ़ने वाली है और सम्मान के साथ में संतुष्टि आपको कामकाज में मिलेगी। और आज के दिन कोई न कोई गिफ्ट भी मिलने वाला है, या ये बोल सकते हैं कि आपका प्रमोशन या इंक्रीमेंट होकर के वो गिफ्ट मिल जाए, ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशी की बात हो सकती है। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिश्रित रिजल्ट ही देता है और यों भी आज के दिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को सड़सठ परसेंट पॉजिटिव बनाता है, तैंतीस परसेंट वीक बनाता है। ऐसी स्थिति में सरकार से, कंपनी से, मैनेजमेंट से आपको परेशानी हो सकती है। जैसी स्थिति में आप हैं, जैसा आप काम करते हैं, उससे आपको परेशानी हो सकती है। जैसे आप बिजनेसमैन हैं तो गवर्नमेंट की पॉलिसी से आपको परेशानी हो सकती है, या आप जॉब करते हैं तो कंपनी या मैनेजमेंट आपको प्रेशर डाल सकता है, या आप भय और दबाव से परेशान हो सकते हैं, या आप उनके एटीट्यूड से परेशान हो सकते हैं। जितना आपके ऊपर लोड आ रहा है वो लोड आप अच्छे ढंग से हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, ऐसी स्थिति में आपको परेशानी हो सकती है। वो जो बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन को भी इस समय काल में बहुत ज़्यादा सावधान होकर के बिजनेस करना चाहिए, अन्यथा कोई न कोई प्रॉब्लम आपके हिस्से आ सकती है, लॉस हो सकता है या पैसा फंस सकता है, स्टॉक फंस सकता है। आज के दिन संतान के साथ में बहसबाजी से बचना चाहिए और साथ ही साथ मानसिक रूप से अपने आप को बहुत रिलैक्स रखना चाहिए, अन्यथा आप मानसिक उलझन में या परेशानियों में फंस सकते हैं। बहुत ज़्यादा थकावट रहेगी या एनर्जी लेवल कम हो जाएगा, एक्सपेंसेस हो सकते हैं और साथ ही साथ एक्सपेंसेस धार्मिक या दान धर्म पर खर्च हो सकते हैं। जो लोग वृद्ध हैं उन लोगों को छाती में दर्द या ये बोल सकते हैं बेचैनी, घबराहट का सामना करना पड़ सकता है और या फिर यूरिन इन्फेक्शन से संबंधित कुछ तकलीफें आपको परेशान कर सकती है। यात्रा यदि आज करेंगे तो यात्रा में स्थितियां सुखद नहीं रहेंगी, असुविधा का सामना ज़्यादा करना पड़ेगा। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन।
आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ रिजल्ट तो कतई नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में अट्ठाईस डॉट, ये कॉम्बिनेशन नेगेटिविटी से मारक क्षमता से सड़सठ परसेंट बचाएगा, तैंतीस परसेंट फिर भी आपको फेस करना ही होगा। ऐसी स्थिति में आज आप झगड़े की गुंजाइश को जन्म दे सकते हैं या ये बोल सकते हैं कि आप क्रोध और आवेश में आकर के कहीं न कहीं उलझ सकते हैं। झुंझलाहट आपके ऊपर हावी रहेगी और एक प्रकार से बेचैनी आज आपको परेशान कर देगी। ध्यान नहीं रखा, लापरवाह रहे तो आकस्मिक आपदाएं या विपत्तियां आज आपको देखनी पड़ सकती है। ऐसी स्थिति में जहां पर भी जाएं अपने आप को डाउनग्रेड पर रखें, लो लेवल पर रखें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि आज का दिन आपके ऊपर झूठे इल्जाम लग सकते हैं। बहुत से लोग आज चोरी के इल्जाम से परेशान हो सकते हैं और या फिर कानूनी मामलों से दुखी हो सकते हैं। आज के दिन घर पर जाएंगे तो जीवन साथी से विवाद हो सकता है और या व्यर्थ ही बात पर मतभेद हो सकते हैं, चाहे वो बात पड़ोसियों की हो या कोई और एक्स वाई जेड किसी के घर में कोई प्रॉब्लम हुई हो, उसका वाद विवाद आपके घर में परेशानी ला सकता है। और ऐसी स्थिति में जब आप दोनों आपस में वाद विवाद करेंगे तब कोई आपकी तारीफ तो करेगा नहीं। ऐसी स्थिति को लोक निंदा बोलते हैं। आस पड़ोस वाले या घर वाले ही आपको निंदा ही करेंगे, आपकी बदनामी ही करेंगे या आपको भला बुरा कहेंगे। राशि से आठवां चंद्रमा व्यक्ति को पाचन से संबंधित अथवा डाइजेशन से संबंधित प्रॉब्लम देते हैं या फिर श्वास की समस्याएं हो सकती है। जो अस्थमा के मरीज हैं उनको राशि से आठवां चंद्रमा जब भी हो बहुत सावधान रहना चाहिए। जस्ट एक प्रकार से कैलेंडर में वो डेट्स को मार्क कर देना चाहिए, गोला कर देना चाहिए, ताकि आपको ध्यान रहे कि यहाँ पर आपके लिए खतरे की घंटी है। और या फिर जो लोग पाइल्स के पेशेंट हैं उनको प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। आज का लकी कलर है रूबी रेड और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। बहुत ही ज्यादा सुखद स्थिति मानी जाती है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में सत्ताईस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना रहा है। ऐसी स्थिति में जो लोग बिजनेसमैन हैं या जो लोग गवर्नमेंट सर्विस में हैं, इन सभी को सरकारी योजनाओं से लाभ मिलेगा या व्यापारिक लेन देन से लाभ मिलेगा। आज के दिन जानकारी में वृद्धि होगी, चाहे कोई टिप्स मिले या कोई एक्सपर्ट से मुलाकात हो या कोई आपको भीतरी कोई न्यूज़ मिल जाए जिससे आप रिसोर्सेज से फाइनेंशियली गेन कर पाएंगे। या जो लोग इन्वेस्टमेंट में हैं, जो लोग कमोडिटी में हैं, जो लोग स्पेकुलेशन से या वायदा बाजार से, फ्यूचर ट्रेडिंग से कोई न कोई काम करते रहते हैं, उन लोगों को बड़ा भारी लाभ मिलने वाला है।
जो लोग अपना ट्रांसफर चाहते हैं उनको आज ट्रांसफर होना एक प्रकार से निश्चित है, अर्थात वो ऑर्डर आपके पास आ सकता है, चाहे आप गवर्नमेंट में हैं या प्राइवेट सेक्टर में हैं। जो आप चाहते हैं वैसा आपके साथ में होने वाला है। आज का दिन दाम्पत्य सुख के लिए, संतुष्टि के लिए, अच्छे खाने पीने के लिए और अच्छा पहनने के लिए जाना जाएगा। जो लोग आज यात्रा पर हैं उनको सुखद यात्रा का अवसर मिलेगा, वाहन का सुख मिलेगा और साथ ही साथ जो आप चाहते हैं वैसी सफलता आपको मिल पाएगी, चाहे वो घर गृहस्थी हो, चाहे व्यापार हो, चाहे जॉब हो। आज का लकी कलर है खाकी कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है, जो कि शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा अर्थात कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में अट्ठाईस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना रहा है। ऐसी स्थिति में आपके सभी एफर्ट्स सक्सेसफुल रहेंगे। फाइनेंशियल गेन के लिए जो अप्रोच करेंगे उनको फाइनेंशियल गेन मिलेगा और जो अपने विरोधियों को, अपने कॉम्पिटिटर्स को धराशायी करना चाहते हैं, जमीन पर लाना चाहते हैं, उसमें सफल हो जाएंगे। जो लोग रोग मुक्ति के लिए प्रयास करेंगे वो रोगों से मुक्त हो जाएंगे या राहत मिलेगी। और जो लोग अपने भाग्य को चमकाने के लिए प्रयास करेंगे उनको भाग्य का सुख मिलेगा। और जो लोग राजनीति के क्षेत्र में हैं, अपना यश का गुणगान चाहते हैं, अपनी ख्याति बढ़ाना चाहते हैं, अपने स्टेटस को इंप्रूव करना चाहते हैं, उसमें सफल हो जाएंगे। और जो लोग युवा हैं उनके लिए तो और अच्छा अवसर है कि जो अपोजिट जेंडर के साथ में दोस्ती चाहते हैं वो दोस्ती आपकी होने वाली है, उनके साथ में घूम फिर करके आनंद उठाने वाले हैं। और जो लोग सामान्य घर गृहस्थी वाले हैं वो सांसारिक सुख सुविधाओं में, पारिवारिक जीवन में या दाम्पत्य सुख में सफल रहेंगे, सुखी रहेंगे। और जो आज यात्रा पर हैं वो सुविधापूर्ण यात्रा संपन्न करेंगे। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा का साथ, कल्याणकारी तारा का साथ मिल रहा है। अष्टक वर्ग में इक्कीस डॉट है। ये कॉम्बिनेशन सड़सठ परसेंट इस चंद्रमा को अच्छा बना रहा है, पॉजिटिव बना रहा है। तैंतीस परसेंट मायूसी रहेगी। ऐसे कॉम्बिनेशन में आज के दिन मानसिक परेशानियां या चिंताएं, संतान से संबंधित चिंताएं या संतान के द्वारा कोई लॉस हो जाने से आप परेशान हो सकते हैं, या फिर आज हेल्थ में आपको डाइजेशन सिस्टम में प्रॉब्लम या गैस से संबंधित प्रॉब्लम होने से परेशानी हो सकती है। जो लोग स्पेकुलेशन में, जो लोग फ्यूचर ट्रेडिंग में या शेयर में, कमोडिटी में इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं, उन लोगों को आज बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि जुए सट्टे में आपको सक्सेस मिलने वाला नहीं है, गेन होने वाला नहीं है। और जो बिजनेसमैन है उनको फाइनेंशियल डीलिंग में बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। जहाँ तक हो सके आप दो दिन का टाइम पीरियड मांग लीजिए, अतः सात तारीख को आप उनको पेमेंट करने का या सौदा करने का बोल दीजिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। आज के दिन में आप मेंटली प्लानिंग कर सकते हैं, अपने बुद्धिबल से संबंधित कोई भी योजनाएं बना सकते हैं, उनको कागज़ पर खींच सकते हैं, कोई शेड्यूल बना सकते हैं, वो सब काम आपके लिए अच्छा है। लेकिन व्यवहारिक तौर पर प्रैक्टिकली जो आपको लेन देन करना है उसमें आपको बहुत ज़्यादा ही श्योर होने पर, कंफर्म होने पर ही वो डील करें, और या फिर आप खुद कैलकुलेशन करके अपने स्टाफ को दे दें, आगे और कोई आपके साथ में काम करने वाला उनको दे दें और उनसे डील करवा लें, वो ज़्यादा बेटर है। जो महिलाएं गर्भवती हैं उनको और ज़्यादा सावधान रहना चाहिए, अन्यथा आपको डॉक्टर के पास में भागना पड़ सकता है। जिनकी संतान बहुत मैच्योर्ड है, अर्थात आप एज में हैं, आपकी संतान के जो भी कैरियर में या संतान की जॉब में कोई प्रॉब्लम है, उसकी असफलता या उनको कोई प्रॉब्लम है, उससे आप दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। आज के दिन एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं, व्यर्थ में फिजूल खर्ची हो सकती है। ऐसी स्थिति में शॉपिंग को दो दिन तक आप टाल दीजिए, वो ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज के दिन जो भी व्हीकल चलाते हैं उसमें बहुत सावधानी रखें, या आप खुद ही वॉक ही करते हैं उसमें भी आपको सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि व्यर्थ में ही कोई न कोई दुर्घटना को अंजाम दे सकते हैं। अर्थात राशि से ये पांचवा चंद्रमा अशुभ फल ज़्यादा देता है। व्यक्ति को बुद्धि बल में तो उसको फायदा देता है, लेकिन बाकी चीज़ों में शिक्षा और संतान भाव में या गर्भ में प्रॉब्लम देता है। ऐसी स्थिति में सावधान रहिए। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा शुभ रिजल्ट तो कतई नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में तीस डॉट, ऐसी स्थिति में सड़सठ परसेंट ये चंद्रमा नेगेटिव है, तैंतीस परसेंट ही आपको सपोर्ट मिल पाएगा अष्टक वर्ग की तरफ से। ऐसी स्थिति में अपने घर परिवार में ही आप पारिवारिक अशांति को देखेंगे, आपका खुद का मन शांत नहीं रहेगा, स्टेबल नहीं रहेगा और बहुत से लोग बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाते हैं, मानसिक असंतुलन की स्थिति आ जाती है। उससे बचने की आपको सलाह दे रहा हूँ, या अपने आप पर कंट्रोल रखें। आप यदि हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो और ज़्यादा सावधान रहना है, फालतू चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट ही मत रखिए, या स्पष्ट रूप से मना कर दीजिए कि ये बातें मुझसे मत कहिए, किसी और से जाकर के पूछिए।
जो समाज के बड़े लोग हैं, शक्तिशाली लोग हैं या घर के बड़े बुजुर्ग हैं, उनसे भी वाद विवाद हो सकता है। और आज के दिन जो भी डील करते हैं उसमें फायदा कम नुकसान होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा रहती है और बहुत से लोगों को आज सामान चोरी हो जाने या खो जाने जैसी घटनाओं का सामना करना पड़ता है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, प्रेम प्रसंगों में हैं, वो अधिकार जमाने की प्रवृत्ति कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं और ऐसी स्थिति में संदेह की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी, वो ध्यान रखिएगा। और नहीं तो सिंपल भाषा में आपको दुख मिलेगा, आपको तकलीफ मिलेगी। ऐसी स्थिति में बचना ही सबसे बड़ा उपाय है। राशि से फोर्थ हाउस का चंद्रमा आपकी माताजी की जो सेहत है उसमें खराबी कर सकता है, उनसे आपको चिंताग्रस्त होना पड़ सकता है, या पेट से संबंधित या पसलियों से संबंधित कोई दर्द आपको परेशान कर सकता है। जो भी योजनाएं बनाएंगे, जो भी आज के दिन कामकाज करेंगे, उसमें अड़चने या असफलता ज़्यादा आ सकती है। ऐसी स्थिति में एक प्रकार से आपका एग्जाम है, आपकी परीक्षा है धैर्य की, शांति की, कि आप कितना कूल माइंड से कोई भी चीज़ को हैंडल कर पाते हैं। जो आप सोच रहे हैं, जैसा आपका सोचना है वैसे ही तो सब काम नहीं होगा। यदि आप घर से ऑफिस जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि सड़क पर कोई ट्रैफिक नहीं हो और आप अपनी स्ट्रेन से पूरी स्पीड से ऑफिस पहुंच जाए, ऐसा होना संभव है नहीं। तो ऐसी स्थिति में आपको भी दूसरों के अनुसार ढलना पड़ेगा, स्थितियों को समझना पड़ेगा। स्थितियां हमेशा आपके लिए शुभ नहीं हो सकती है तो सदैव अशुभ भी नहीं हो सकती है। समय समय पर जैसी कंडीशंस होती है उसके अनुसार ढलना चाहिए। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें आज के विशेष उपाय की। धन संपदा अर्जित करने वाले दो विशेष उपाय। प्रत्येक मनुष्य अपने भावी जीवन को लेकर के कुछ न कुछ सपने देखता ही है, कुछ भावी योजनाएं बनाता है और उन्हें पूर्ण करने के लिए, पूरा करने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत भी करता है। परंतु वे सौभाग्यशाली लोग ही होते हैं जिनको अपने सपनों को पूरा करने में सफलता मिल पाती है, वरना ज्यादातर लोग बहुत ज्यादा परिश्रम, बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद में भी सफलता तक नहीं पहुंच पाते हैं। और ऐसे में प्राय लोग देवी देवताओं की शरण लेते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं। लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहते हुए भी पूजा उपासना नहीं कर पाते, क्योंकि उनको इस सब बातों का ज्ञान नहीं होता। ऐसी परिस्थिति में परेशान नहीं होना है। आप कुछ विशेष उपायों को अपनाकर अपने जीवन की दिशा बदल सकते हैं, अपनी समस्याओं से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। मैं बताता हूं आपको कैसे यह संभव होगा। बात करते हैं पहले उपाय की। जिस किसी पूर्णिमा को सोमवार हो उस दिन से यह उपाय आरंभ करना है। और भाग्यशाली हैं आप, सौभाग्य है कि आने वाली तीस नवंबर को ऐसी ही पूर्णिमा आ रही है।
आपको कहीं से नागकेसर के पुष्प प्राप्त करने हैं और किसी भी मंदिर में शिवलिंग पर पांच बिल्व पत्रों के साथ में यह जो नागकेसर के पुष्प हैं वो भी चढ़ा देने हैं। लेकिन इससे पूर्व शिवलिंग को कच्चे दूध, दही, घी, शहद, शक्कर अर्थात पंचामृत और साथ में गंगा जल, तो सबसे पहले गंगा जल से शिवलिंग को धो दीजिए, उसके बाद पंचामृत से उनको स्नान करा दीजिए, अभिषेक कर लीजिए और उसके बाद में वापस साफ पानी से स्नान करा दीजिए, अभिषेक कर लीजिए। तो इस ढंग से शिवलिंग को पवित्र कर लेंगे। यह क्रिया अर्थात पांच बेलपत्र तथा नागकेसर के पुष्प, संख्या प्रत्येक बार एक ही रखनी है, इसमें अदल बदल नहीं होगी। अगली पूर्णिमा तक निरंतर इसको चढ़ाते रहना है। इस पूजा में एक दिन की भी नागा नहीं होनी चाहिए, एक दिन का भी एब्सेंट नहीं होना चाहिए। ऐसा होने पर आपकी पूजा खंडित हो जाएगी और फिर जब सोमवार आएगा वापस पूर्णिमा को, तब वहां से आरंभ करना पड़ेगा। अर्थात आपको यह उपाय फिर किसी पूर्णिमा के दिन जब सोमवार पड़ेगा तब आरंभ करने तक आपको प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, वेट करना पड़ेगा। इस एक माह के लगभग जैसी भी श्रद्धा भाव से पूजा अर्चना बन पड़े आपको करनी है। भगवान को चढ़ाए प्रसाद के ग्रहण करने के उपरांत ही कुछ आपको खाना है। और अंतिम दिन जो चढ़ाए गए पुष्प तथा बिल पत्रों में से एक अपने साथ में श्रद्धापूर्वक घर लाना है और उन बिल पत्रों को, नागकेसर के पुष्प को अपने घर, दुकान, फैक्ट्री, जहां कहीं भी आप पैसा रखते हैं, वैल्यूएबल सामान रखते हैं, गहने रखते हैं, वहां पर रख देना है। धन संपदा अर्जित करने में नागकेसर के पुष्प बहुत ज़्यादा शानदार प्रभाव दिखलाते हैं, अतः लक्ष्मी वशीकरण के काम आते हैं, आकर्षण के काम आते हैं। आइए अब बात करें उपाय नंबर दो की। यह उपाय उन व्यक्तियों के लिए बहुत लाभदायक है जो किसी भी प्रकार की दुकान करते हैं। कोई भी शनिवार को दुकान बंद करते समय, दुकान को मंगल करते समय बिना किसी के टोके एक मुट्ठी साबुत काले उड़द आप दुकान में बिखेर दीजिए। अगले दिन अर्थात रविवार को, या रविवार को छुट्टी रहती है तो सोमवार को दुकान खोलने के पश्चात में सर्वप्रथम झाड़ू से रात को बिखेरे गए उड़द के दाने इकट्ठे करके उनको कागज में पुड़िया बना लें और दुकान के बाहर कहीं सुरक्षित स्थान पर रख दें। रविवार को ही बुध की होरा में, यह आपको पंचांग से ध्यान पड़ेगा, इंटरनेट से ध्यान पड़ेगा, क्योंकि कौन सी तारीख को करेंगे उसका मैं अभी नहीं बता सकता, नहीं तो मैं अभी ही आपको टाइम भी बता देता। रविवार को ही बुध की होरा में दुकान के बाहर से अंदर आते समय दाईं ओर अर्थात राइट हैंड साइड में काले रंग के एक धागे में बिना दाग का एक पीला जो कागजी नींबू होता है तथा उसके ऊपर पांच या सात बड़ी साबुत और ताजी मिर्ची पिरो करके टांग देनी है। सारी मिर्ची डंठल सहित होनी चाहिए और बुध की ही होरा में मिर्चों को पिरोने के बाद में एक ढाई बाई ढाई इंच का मोटे गत्ते को स्वास्थ्य की आकृति में काट लेना है।
फिर इस पर नाग केसर कोई भी ढंग से गोंद की सहायता से चिपकाना है, अर्थात नाग केसर के जो पुष्प होते हैं वो इस स्वास्तिक पर चिपकाना है। यह स्वास्तिक अब मिर्ची के ऊपर पिरोना है और दुकान के दरवाजे पर टांग देना है या ऊपर कील की सहायता से टांग देना है, शटर के ऊपर लगा देना है, चाहे कोई टैप लगा सकते हैं या कील लगा सकते हैं और किसी भी ढंग से जो आपको उचित लगता है वो दुकान के ऊपर लटकता रहे, उसके नीचे से सारे ग्राहक आने चाहिए। शाम को घर लौटते समय जो उड़द के दाने आपने कहीं पर भी इकट्ठे करके रखे थे, पुड़ी बांध करके रखे थे, उसको पानी में छोड़ देना है। जब भी आपको लगने लगे कि मिर्च और नींबू सूख रहे हैं तो फिर वापस उसी विधि विधान से दूसरी सामग्री का प्रयोग करना है, दूसरी बार उसको लटकाना है और पहले वाला उसको विसर्जन कर देना है। यह प्रयोग आज तक बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता रहा है, आप भी करके देखिए। आज इस एपिसोड में बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, लक्ष्मी कुबेर गणपति महाराज सभी आपकी रक्षा करें, सभी आपको धनवान बने, समृद्धिवान बनाएं और आपको सुरक्षित रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।